नमस्कार बच्चों, मैं पूनम रल्हन आज आपको आपकी पुस्तक बसंत का पाठ बारह कंचा पढ़ाने जा रही हूँ। इस पाठ के लेखक हैं श्री टी पद्मनाभन। बच्चों, यह कहानी एक छोटे से बच्चे अप्पू की है। अप्पू हाथ में बस्ता लटकाए नीम के पेड़ों की घनी छाया से गुजर रहा था। वह सिहार कौए की कहानी का मन ही मन मज़ा ले रहा था। कहानी में चतुर सिहार कौए के मुँह से निकले रोटी के टुकड़े को लेकर भाग गया तो वह ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। जब अप्पू स्कूल जा रहा था तो रास्ते में चलते चलते वह एक दुकान पर पहुँचा, जहाँ अलमारी में कांच के जार रखे थे। उसकी नज़र बिस्कुट, चॉकलेट के जार छोड़ उस जार पर पड़ी जिसमें कंचे थे। यह कंचे सफ़ेद, गोल, बड़े आंवले जैसे दिख रहे थे। वह कंचे के जार को देख कल्पना में खो गया। उसकी कल्पना में वह जार इतना बड़ा हो गया जिसके अंदर वह खुद ही समा गया। अर्थात उसे कल्पना में ऐसे लग रहा था जैसे वो खुद ही जार में कंचों के पास चला गया है। बाद में वह बहुत देर तक दुकान पर ही खड़ा रहा। वह कंचे लेना चाहता था, लेकिन स्कूल की घंटी सुनते ही दौड़ पड़ा। कंचे की दुकान के बाहर खड़े रहने के कारण उसे स्कूल पहुँचने में देरी हो गई थी। तो स्कूल में देरी से आने पर वह सबसे पीछे बैठा था। उसकी कक्षा के मित्र रामन, मल्लिका, अम्मू आदि आगे बैठे हैं। उसका एक मित्र जॉर्ज था। वह ध्यान कक्षा में नहीं दे पा रहा था। कक्षा में मास्टर जी रेलगाड़ी का पाठ पढ़ा रहे थे। मास्टर जी बार बार अपनी बैंत को मेज पर मारकर रेलगाड़ी के बारे में पूछ रहे थे, किंतु अप्पू अपने में ही खोया हुआ था। उसे तो केवल कंचों वाला वह बड़ा सा जार दिखाई दे रहा था। वह सोच रहा था कि वह जॉर्ज के आने पर उसके साथ मिलकर खेलेगा। इतने में ही उसे एक चौक का टुकड़ा आ लगा। वह सहम गया। अचानक ही आकर लगने वाले चौक के कारण वह खड़ा हो गया। मास्टर जी उसे डांटने लगे। मास्टर जी उसका चेहरा देखकर ही समझ गए थे कि उसका ध्यान कहीं और था।
उन्होंने अप्पू से पढ़ाए गए पाठ के बारे में पूछा। अप्पू उनसे डरकर कांपते हुए जवाब देने लगा कि कंचा। वास्तव में अप्पू का ध्यान तो पढ़ने में था ही नहीं, इसलिए उसे पता ही नहीं था कि मास्टर जी रेलगाड़ी के बारे में पढ़ा रहे हैं। तो उनको यही लगा कि वो क्या पूछ रहे हैं, ये समझ में ना आने पर उसने क्या जवाब दिया, कंचा। यह सुनकर कक्षा में बैठे हुए सब बच्चे सहम गए। मास्टर जी आग बबूला हो गए। अप्पू रोता हुआ बेंच पर चढ़ गया। पड़ोसी कक्षा के टीचर भी दरवाजे से झाँक कर देखने लगे और बच्चे अप्पू का मजाक उड़ाने लगे। अप्पू अब भी कंचों के बारे में ही सोच रहा था। वह सोच रहा था कि वह जॉर्ज के आने पर उसके साथ खेलेगा। वह जॉर्ज के साथ दुकानदार के पास जाएगा। मास्टर जी घंटा समाप्त होने पर चले गए। अप्पू सोच रहा था कि कंचे कैसे लिए जाएं। मास्टर जी ने बच्चों से फीस भरने के लिए कहा। सब बच्चे फीस जमा कराने क्लर्क के पास चले गए। अप्पू भी बेंच से उतरकर फीस भरने गया। बच्चे एक एक करके फीस भरने लगे। अधिकतर बच्चे फीस दे चुके थे। अप्पू अब भी कंचों के बारे में ही सोच रहा था। उसके मन में अभी भी लकीरों वाले सफ़ेद गोल कंचे घूम रहे थे। घंटी बजने पर सभी बच्चे कक्षा में आ गए। फीस जमा कराने का समय समाप्त हो गया था। वह शाम को इधर-उधर घूमता रहा। जब अप्पू स्कूल से घर वापस जा रहा था तो मोड़ पर वह दुकान देखकर फिर वहीं चला गया। वह शीशे के जार में रखे कंचे देखने लगा। उसने अपनी फीस में से एक रुपया पचास पैसे के कंचे खरीद लिए। दुकान वाला पहले तो घबरा गया। वह सोच रहा था कि एक बच्चा इतने सारे पैसों के कंचे क्या करेगा, लेकिन फिर उसने सोचा कि यह बच्चा कई बच्चों के लिए कंचे खरीदने आया होगा। उसने उसे कंचे दे दिए, अर्थात दुकानदार ने अप्पू को एक रुपये पचास पैसे के कंचे दे दिए। कंचे खरीदकर अप्पू बहुत खुश होकर घर की ओर चल दिया। वह सोच रहा था कि शायद पूरा जार उसे मिल जाता। रास्ते में उसने कंचों की पोटली खोली तो सारे कंचे बिखर गए। वह उन्हें चुनने लगा। उसने किताबें बाहर निकाल कंचे बस्ते में डाल लिए। यह देख रास्ते में आता हुआ कार वाला भी खुश हुआ। अप्पू बस्ता पीठ पर लगा और किताबें हाथ में लिए घर आया। वह बरामदे में स्लेट कॉपी फेंक अपनी माँ के गले लग गया।
उसके बस्ते में इतने सारे कंचे देख हैरान हो गई माँ। अप्पू ने माँ को बताया कि वह फीस के पैसों से कंचे खरीद लाया है। माँ ने कहा कि अब खेलोगे किसके साथ? यह कहकर माँ रोने लगी, क्योंकि उसकी एक बहन थी मुन्नी, जो अब इस दुनिया में नहीं रही थी। अप्पू की माँ अप्पू की छोटी बहन को याद कर कर दुखी हुई और रोने लगी, क्योंकि अगर उसकी बहन होती तो अप्पू उनके साथ खेल सकता था। परंतु अप्पू को खुश देखकर माँ भी खुश हो गई। अप्पू ने बस्ते से खुश होकर आंवले जैसे सुंदर सुंदर कंचे निकालकर जब माँ को दिखाए तो वह भी, माँ भी उसके साथ मिलकर हंसने लगी। तो बच्चों, इस प्रकार आपने देखा कि एक छोटा बच्चा अप्पू जो अपनी पढ़ाई को भूलकर कंचों की दुनिया में ही खो जाता है। लेकिन बच्चों, इस बात से आपको ये भी सीखना है कि हमें पढ़ाई की तरफ ध्यान देना है। हमारे लिए पढ़ाई सबसे पहले है। जब भी आप कक्षा में बैठेंगे तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका पूरा ध्यान आपके अध्यापिका या अध्यापक द्वारा पढ़ाए गए विषय पर ही हो। इस प्रकार मैं समझती हूँ कि आपने इस पाठ को अच्छे से समझा होगा। अगले पाठ को लेकर मैं फिर आपसे मिलूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।